नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आपने कच्चे केले की सब्ज़ी तो बहुत बार खाई होगी, लेकिन आप एक बार इस तरीके से कच्चे केले की सब्ज़ी बना कर के देखें, ये बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। केले की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने दो कच्चे केले ले लिए हैं। केले की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और सबसे पहले हम केले को छील लेंगे। इसके छिलके अच्छे से निकाल लेंगे। इसके सारे ग्रीन पार्ट्स हमें हटा लेने हैं। देखिए, केले को हमने छील लिया और इसके बाद हम इसे लंबाई में कट करेंगे। इसके स्लाइस ना बहुत पतले कट करने हैं और ना बहुत ज़्यादा मोटा रखना है। तो मीडियम साइज़ में हम इसके स्लाइस कट करेंगे। आप देख सकते हैं इसकी मोटाई कितनी है। इसी तरीके से हम सारे केले का स्लाइस कट कर लेंगे। ये हमने एक केले को छिल करके कट कर लिया है, तो दूसरे केले को भी इसी तरीके से हम छिल करके कट कर लेंगे। ये हमने दोनों केले को छिल करके कट कर लिया है और अब हम इसे अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि केले कट करने के बाद अगर आप बिना धोए इसी तरीके से रखते हैं तो ये काले पड़ जाएंगे। तो अब हम सबसे पहले दो बार इसे साफ पानी से धो लिया है और अब इसे मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए हमने दो बड़े चम्मच इसमें दही ऐड किए हैं और इसके साथ ही अब हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे हाथों की सहायता से अच्छे से हमें मिक्स करना है। ये सारे केले के स्लाइस पे मसालों का कोट हो जाना चाहिए। हम इसे इस तरीके से मिक्स करेंगे। हमने केले के एक एक स्लाइस को लेकर के मसालों का कोट कर दिया है और अब हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट में रखेंगे।
और इसकी gravi बनाने के लिए हमने दो बड़े चम्मच सरसों लिए, ये पीली वाली सरसों, और इसके साथ ही हमने लिए दस से बारह लहसुन की कलियाँ, और इन दोनों का हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने सरसों और लहसुन का पेस्ट तैयार कर लिया है और आधे घंटे हो चुके हैं। तो अब हम इस केले के स्लाइस को डीप फ्राई करेंगे। तो चलिए, डीप फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई गरम कर लिया, उसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल। आप सरसों के तेल की जगह कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। और जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम एक एक करके स्लाइस उसमें ऐड कर देंगे। एक साथ हम सारे स्लाइस को नहीं डालेंगे। इस तरीके से जितने हमारे स्लाइस आ सकते हैं हम एक बार में उतना ही डालेंगे। और इसे हम एक साइड से दो से तीन मिनट फ्राई होने देंगे। और जब एक साइड से ये फ्राई हो जाएगा तब हम दूसरे साइड से भी इसे पलट करके फ्राई कर लेंगे। और बीच में हमें इसे चलाना नहीं है। ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये एक साइड से अच्छे से फ्राई भी हो चुका है। तो अब हम इसे पलट देंगे। ये देख सकते हैं, एक साइड से ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम पलट करके इसे दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। अगर आप इस तरीके से केले की सब्ज़ी बनाते हैं तो आप मछली खाना भूल जाएंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही tasty लगती है। ये हमारा स्लाइस फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी के बचे हुए स्लाइस को भी हम इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इसे भी इसी तरीके से जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएगा तो हम इसे पलट करके दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। और ये फ्राई हो चुका है तो हम इसे भी निकाल लेते हैं। अब सारे केले के स्लाइस हमने फ्राई कर लिए हैं। तो अब हम इसके लिए gravi तैयार करेंगे। तो gravi हम इसी कढ़ाई में बनाएंगे। तो तेल हमारा पहले से गर्म है तो हम उसमें ऐड कर जीरा, ajwain और kalonji, ये तीनों को मिला करके एक चौथाई छोटा चम्मच हमने ऐड किया। और इसके साथ ही ऐड करेंगे एक सूखी लाल मिर्च जिस, और इसके साथ ही हमने ऐड किया 1pinch hing। और ये सारे मसाले जब चटक जाएंगे तो उसमें ऐड कर देंगे जो हमने सरसों और लहसुन का पेस्ट तैयार किया था, वो पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे। और इस मसाले को बहुत ही अच्छे से हमें भूनना है। ये मसाले जब अच्छे से भुन जाएंगे तब हम इसमें कुछ सूखे मसाले और ऐड करेंगे।
इस मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इससे ऑयल रिलीज ना हो जाए। ये मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, यानी स्वादानुसार नमक। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और इस मसाले को हम बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। इसे तीन से चार मिनट के लिए हमें भूनना है। ये सूखे मसाले जल्दी भुन जाते हैं, तो हम इसे तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लेंगे। और अब हम ऐड करेंगे इसमें पानी। हमने एक गिलास पानी ऐड किया है और इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे क्योंकि ये जब बॉयल होगा तो gravi हमारी और गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। ये हमने पानी ऐड कर दिया और इसे अच्छे से हम बॉईल करेंगे। आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से बॉईल हो रहा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए केले के स्लाइस। हम एक एक करके इसमें केले के स्लाइस को ऐड कर देंगे और इसे बिना ढके हुए हमें चार से पाँच मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। आप एक बार इस तरीके से केले की सब्ज़ी बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएँ कि हमारी recipe आपको कैसी लगी। और अगर पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये केले की सब्ज़ी बन करके रेडी है। ये हमने इसे एक चेक कर लिया, ये बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इस सब्ज़ी को आप रोटी, पराठे या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये चावल के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए आप एक बार इस तरीके से केले की सब्ज़ी बना करके ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर के ज़रूर बताएं।